है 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 लोलो फ्यू वेल्कम बैक ट्यूर चैनल जिसका नाम है और गुरुजी जहां मैं आपको प्रोवाइड करता हूं एकनॉमिक्स और जोग्रफिक की क्लास 12 की सारी एजुकेशनल वीडियो तो आद को जो हमारी वीडियो है वह जोग्रफिक की चैप्टर नंबर सेगे डाइडियो जो लोग करते हैं या आउट मैंगरेट करते इन माइट करते लोग कितने लोग मैंगरेट हुए हैं आए कितने लोग है तो 5 5 million pupils और बी आउट माइगरेट किती हुए इंडिया से मतलब कितने लोग बाहर गए इंडिया से तो 20 million people migrated in 2001 in 110 different countries ठीक है 20 million people migrate हुए है 2001 में different countries में 110 different countries में सेकेंड है source places source places मतलब कहां से लोग migrate होते हैं इंडिया में ठीक है ज्यादा तो यूपेंट बिहार से होते हैं इसके बहुत साही रीजन होते हैं मैं पास कि उन्हें भी जॉप की opportunity अच्छे मिलनी चीए वो जॉप की सर्च में या जो भी basic facilities है उसके सर्च में माइग्रेट होते हैं और जो destination places है कहां कहां माइग्रेट होके जाते हैं वह आपका महरास्ट्रा देली गुजरात और हर्याना क्योंकि यहां पर आपकी इंडेस्ट्री वह भी काफी अच्छी है अग्रिकल्चर फिल्ड भी काफी अच्छा है वहां पर जॉब और basic facilities भी उन्हें बहुत चाहीं मिल जाती है आप जो नेक्स्ट्रीक का मारा वह थार्ड कॉल्ड़ फ माइगेशन इंडिया तो देखो फॉइंट यह पॉइं पॉइंट फैक्टर यानिकी नेगेटिव फैक्टर क्या क्या होते इसके तो फॉइंट नंबर वन है पावर्टी किसी भी स्टेट में जहां पर पावर्टी जैसे कि आपने पढ़ा था कि density क्या होती है तो density में जब एक पर्टिकुलर लैंड पर जुसके population capacity होती है उससे ज़्यादा जब लोग आ जाते हैं तो उसके बहुत सारी basic facilities effect होती है जैसे कि health water electricity तो वहाँ पर जब population capacity से ज़्यादा हो जाती है तो उसे हम कहते हैं high population pressure on land third point is lack of health and education facilities ठीक है यहाँ पर जो health or education facilities होती है वह बहुत कम होती है जिसके वैसे लोग migrate करते हैं मेगर सिटीज में फोर्थ नेच्री डिजास्टर पॉइंट नेच्री डिजास्टर जादा होती है जिस reason में तो वहाँ पर लोग रहना इतना पसंद नहीं करते क्योंकि वहाँ पर बार बार नेच्री डिजास्टर आते हैं तो लोग से माइगरेट करके किसी safe place पर जाना ज्यादा अच्छा सबचते हैं फिफ्थ है पॉलिटिकल इनिस टैबलिटी यहां कि जो पॉलिटिकल गॉर्मेंट जो रॉल प्ले करते हैं वहाँ पर किसी भी स्टेट में जो गॉर्मेंट की पॉलिटिकल होती है वह अच्छी हो नहीं जहां पर लड़ाई दंगे या कुछ बहुत human crisis हो जाते हैं तो वहां पर लोग रहना ज्यादा पसंद नहीं करते हैं इसलिए पॉलिटिकल इनस्टाबलेटी बहुत जरूरी है किसी भी रिजन में लोग को को migrate करवाने के लिए ठीक है अब भी पॉइंट देखेंगे पुल फैक्टर तो बी पॉइंट है वह आपका पुल फैक्टर जैनकी पॉर्टिव फैक्टर से भी बहुत इंपोर्टेंट रोड़ प्ले करते हैं पॉपलेशन को अपनी तरफ एक्ट्रेक्ट करने के लिए कि हां सब्सक्राइब करते हैं कि यहां पर की कमी नहीं होते हैं कि आज काम मिला कल नहीं मिलेगा परसों मिलेगा नहीं मिलेगा और जो वेजर्ट होती हैं जो सेलरी वी काफे हाई होती अच्छे और थाट वाइंडेटर हेल्ट एजुकेशन फैसिलिटीज यहां क्या होता है जो बहुत अच्छी-छे वोत होता है होस्पिटल्ड फार्मसी की दूकान होती है तो तो एपने हेल्थ को लेंगे इतना सोच नहीं ठीक है और education की बात करें तो private institute, government institute बहुत अच्छे होते हैं तो उन्हें education की भी इतनी दिकत नहीं होती तो वहाँ फैसलिटी बहुत च्छे बहुत च्छे बहुत च्छे होते हैं तो आपको यहां पर सारी source of entertainment मिल जाते हैं जो कि कहीं और villages यहां कहीं दूसरे ruler area की बात करें तो वहां पर आपको इतने फैसलिटी आपकी source of entertainment इतनी ज्यादा नहीं होती तो इसलिए यह सारे फैक्टर है जो लोग को attract करते हैं अपनी तरफ कि आप आईए यहां पर बहुत अच्छे अच्छी source of entertainment है better health and education facilities है और all that तो आपको समझ आग करते हैं कि जो population है वो migrate कैसे होगी ठीक है causes of main मतलब भी causes of migration यहीं होते हैं